वेलकम टू ग्लोबल टेकनिकल एजूकेशन तो फ्रेंड आदम लोग बात करने वाले हैं महिंद्रा स्कॉर्पियो एस्थ्री और एस-11 की बीच में जो डिफ्रेंसेज हैं इसके बारे में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इन दोनों की प्राइजेस की यहां पर एस्थ्री क की जो कीमत है इंडियन मार्केट में वह है 10,2,000 रूपीज एस-11 की जो कीमत है वह है 14.95 लाक से लेकर 16.16 लाक तक यानी लगभर 15 लाक से लेकर जो सवा 16 लाक तक तो फिरन आगे बात करते हैं इसके स्प्रेफिकेशन में जो डिफ्रेंसेज हैं उसके बारे में तो यहां पे seatbelt warning मिलेगी आपको आगे बात करते हैं brakes की तो S3 में आपको सेसल कुछ नहीं मिलना braking system में लेकिन S11 में आपको ABS यानि anti-lock braking system और EBD electronic braking system यहां पे आपको मिल रहा है brake distribution आगे बात करते हैं storage की तो यहां पे आपको S3 में कुछ नहीं मिलना लेकिन S11 में आपको sunglass holders और cup holders for front and rear दोनों के लिए मिलेंगे आगे बात करते हैं exterior section की यहां पे आपको S3 में roof rails मिलेंगे और S11 में roof rails के साथ-साथ roof rail body kit and body color bumpers and roof model antenna यह सारी चीज़ें मिल रही हैं entertainment की बात करें तो S3 में आपको किछ नहीं मिलना लेकिन S11 में आपको touchscreen display bluetooth compatibility and USB aux compatibility with MP3 CD player, FM radio, voice command, music system, 4 speakers हैं यह सारी चीज़ें आपको entertainment section में S11 में मिल जाएंगी बात करते हैं warranty की तो यहां पे आपको 2 साल की warranty और 75,000 km तक की warranty यानि 75,000 km तक की warranty मिलेगी दोनों कार्थ के लिए बात कर लेते हैं इसके certification में जो differences हैं तो यहां पे talk है जो S3 का maximum talk वो है 200 Nm at the rate of 1400 rpm और जो S11 का maximum talk है वो है 320 Nm at the rate of 1500 rpm capacity की बात करें तो 2523 CC का engine लगा हुआ है S3 में और S11 की बात करें तो यहां पे आपको 2179 CC का engine मिलेगा 6 gears है S11 में और 5 gears है S3 में आगे बात करते हैं rear wheel drive car है यह दोनों और नहीं यहां पे आपको rear wheel drive car S3 मिलेगी और four wheel drive car यानि all wheel drive car यहां पे आपको S11 मिलेगी तो friends आगे बात करते हैं इसके maximum power पी तो 75 bhp at the rate of 3200 rpm यह मिल रहा है S3 का आपको maximum power और S11 का maximum power है वो applicable नहीं है और तो friends this was differences between a new Mahindra Scorpio S3 and S11 तो आपको वीडियो कैसी लगी आपको comment करके बताए शेयर की जिस वीडियो को WhatsApp and Facebook पे और सब्सक्राइब तो जरूर कर ये इस चैनल को रोज बेल आइकन को बढ़र दबाईए ता कि मैं जब भी ने वीडियो डालनों तो अफर दैक मोडिफिकेशन आप जाए और लाइक कर दीजिए वीडियो को थैंकिए फोचिंग दिस बाई